हे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में और I hope कि आप अच्छे होंगे, साथ ही साथ आप अच्छे प्रॉफिट अर्न कर रहे होंगे। देखिए, आज की जो ये वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं Vedanta के बारे में। इसका प्रोडक्शन रिलीज बाहर आई है अभी निकल के, उसमें क्या रहा है, कैसे कंपनी के रिजल्ट रह सकते हैं, उससे थोड़ा सा हमें अंदाज़ा लगेगा तो उसको देखेंगे। लेकिन उससे पहले देखिए, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। साथ ही साथ कोई शेयर आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि उस पर एक फुल एनालिसिस वीडियो बना दी जाए। तो देखिए, पहले जो है ये जो कंपनी है हमारी, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि Dow Jones sustainability emerging market जो है उसमें कुल 111 कंपनी है और उस 111 कंपनी में से एक कंपनी हमारी ये भी है Vedanta. और अगर हम इसकी ग्लोबली रैंक देखें तो ये सिक्स पोजीशन पर हमारी कंपनी आ चुकी है, जो कि पहले बहुत छोटी कंपनी थी, अब छठे नंबर पर आ चुकी है और इन फ्यूचर बहुत अच्छे अच्छे कामकाज ये करती हुई हमें दिख रही है, जिस वजह से देखिए Vedanta को रेटिंग भी दी गई थी, बहुत शानदार इसकी रेटिंग में बढ़ाई गई थी इसकी। और देखिए इसकी जो रेटिंग करी गई थी क्रिसिल के द्वारा ए वन प्लस कर दी गई थी और लॉन्ग टर्म रेटिंग जो है ए पर रखी गई थी, मतलब डबल ए पर। तो रेटिंग में इसकी इजाफा हुआ था। अच्छी कंपनी हमें दिख रही है क्योंकि अच्छे कामकाज करते हुए दिख रही है। साथ ही साथ इसने जो है गोवा में भी एक माइनिंग ब्लॉक जीता था, जिसकी वजह से भी इसके जो शॉर्ट टर्म की रेटिंग है इसको बढ़ाया गया है। अभी देख लेते हैं इसके जो प्रोडक्शन डाटा आया है उसको, और उसके बाद क्या करना है ये भी हम देखेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं 3 जनवरी का ये डाटा है, नोटिस है 3 जनवरी का, और इसमें Vedanta का आप नाम देख सकते हैं। साथ ही साथ आप नीचे देखेंगे अगर सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट है इसका, ये देखिए प्रोडक्शन रिलीज। अब इस प्रोडक्शन रिलीज में क्या-क्या आया है इसको देख लेते हैं। तो यहाँ अगर आप देखें तो जो ये ब्रैकेट में है, ये वाले जितने भी ब्रैकेट में ये लॉस है, मतलब डाउन हुआ है इतना प्रोडक्शन, और जो ब्रैकेट से बाहर है ये जो हमारा है ये प्रोडक्शन हुआ है अप में। तो इसको जो है समझने की कोशिश करते हैं। और देखिए जो ये हमारा एलुमिना है जो कि लांजीगढ़ में है, ये अगर हम देखें तो इसको 6% ये डाउन रहा है, अ, थ्री क्वार्टर में, और सेकंड क्वार्टर में ये 2% डाउन, और अगर 9 मंथ का देखें तो ये 6% डाउन ये रहा है। और साथ ही साथ देखें टोटल एल्युमिनियम प्रोडक्शन, तो ये हमारा थ्री क्वार्टर में ये डाउन रहा है, सेकंड क्वार्टर में भी, और अगर हम इसे 6 मंथ में देखें तो 1% अप रहा है। साथ ही साथ ये है आपका झार सुगा-, अ, सुगोडा, जो भी है ये क्या होता है मैं नहीं जानता, लेकिन ये 2% डाउन रहा है और 4% क्वार्टर टू में, लेकिन 9 मंथ में ये रहा है 3%। और बालको का जो है, बालको में देखिए 3% इसका प्रोडक्शन थ्री क्वार्टर में डाउन रहा है, सेकंड क्वार्टर में 1% से डाउन और 9 मंथ में 3% से डाउन। तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाली बात दिखती है, लेकिन देखिए इसमें अगर हम नीचे चल के देखें तो कुछ चीज़ें आप यहाँ देखेंगे जो नाइन मंथ में अप रही हैं और बहुत अच्छी दस दस परसेंट से अप रही हैं। और देखिए अगर हम इसमें टोटल माइन मैटर में देखें तो ये भी हमें बहुत अच्छी अप दिखती हैं। ये पच्चीस परसेंट से अप हुआ है हमारा टोटल जो माइन होता है, मेटल जो हमारा माइन करती है ये कंपनी उसमें। और इसमें आप देखें तो देखिए सेगमेंट वाइज आप देख सकते हैं इसको, तो अप रहा है ये। इसी कारण देखिए हमारा जो कल हिंदुस्तान जिंक है जिसमें कि सत्तर परसेंट तक स्टेक Vedanta का है, लेकिन ये जो आप देख रहे हैं कई जगह डाउन साइड और कई जगह जगह जो है प्रॉफिट है। तो इसका देखिए मिला जुला असर रह सकता है क्वार्टर थ्री पर। हम इसको देखेंगे तो हो सकता है थोड़ा बहुत कम भी देखने को मिले, क्योंकि इनका जो है एक प्लांट बंद था और वो कौन सा प्लांट था वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। और देखिए कुछ प्रोडक्शन तो इसके ऐसे हैं एट्टी एट परसेंट तक भी बढ़े हैं, सत्तर परसेंट तक भी बढ़े हैं। देखिए फेरोक्रोम और प्रोडक्शन ये दोनों जो हैं सत्तर से अट्ठासी परसेंट तक बढ़े हुए हैं। देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इंटीग्रेटेड जिंक प्रोडक्शन, तो हमारा जो जिंक प्रोडक्शन है ये रहा दो सौ दस किलो टन का और दो परसेंट ये डाउन रहा है ईयर ऑन ईयर और ग्यारह परसेंट क्वार्टर ऑन क्वार्टर। और इसका जो कारण था देखिए यहाँ पर इनका एक प्लांट है ये शट डाउन रहा है जिसका नाम है डारिबा लीड प्लांट, ठीक है। तो ये बंद रहा है जिससे कई बार कई सारे इसके प्रोडक्शन ऐसे हैं जिसमें कि हमें डाउन साइड देखने को मिली है। लेकिन नो डाउट देखिए कंपनी बहुत अच्छी है, कोई भी जो भी इसने इसमें जिसने भी पैसा लगा रखा है निकलने की कोशिश ना करे। हो सकता है शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा नीचे आए, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये कंपनी बहुत अच्छा करेगी, बहुत अच्छे टारगेट ये कंपनी हमें इन फ्यूचर दिखाएगी। तो डरने वाली कोई बात नहीं है। रिजल्ट मिला जुला आ सकता है, हो सकता है थोड़ा बहुत अच्छा भी आए पहले से, हो सकता है थोड़ा बहुत गिरावट भी इसमें देखने को हमें मिल सकती है, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है। अच्छे से पोजीशन इसमें रखी जा सकती है जिसने ले रखा है, और कोई नई पोजीशन लेना चाहता है तीन सौ पच्चीस से ऊपर ही बनाए, क्योंकि एक ब्रेकआउट है वो, वहाँ से अगर ब्रेकआउट देगा तीन सौ पच्चीस से ऊपर, एक दो दिन ऊपर ट्रेड करता है तो ये शेयर तीन सौ पच्चीस से ऊपर जाएगा, उससे पहले कोई भी फ्रेश पोजीशन ना बनाए। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।